हेलो गाइस, आज फिर से बात करेंगे हम लोग रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में। देखिए, खबरों के दम पे आज भी ये स्टॉक आपको बहुत ऊपर जाता दिख सकता है, तो ज़रूर याद रखिएगा रिलायंस इंडस्ट्री को वॉच लिस्ट पे लगाइए। लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म, जो भी टर्म के ट्रेडिंग होते हैं सभी ट्रेडिंग सेशन पे ये स्टॉक फिट बैठता है। मैंने आपको कहा था पिछले वीक के आ, दूसरे ट्रेडिंग सेशन पे, जी हाँ, बुधवार को या फिर मंगलवार को, यही दोनों दिन में से किसी एक दिन कि देखिए ये स्टॉक अपने आ, जो अपने एक महीने के चार्ट पैटर्न, छः महीने के चार्ट पैटर्न को ब्लीच कर रहा, और अगर एयरटेल डेट पे आप देखिएगा तो एक फ्लैग पैटर्न जैसा आपको नज़र आ रहा होगा, और उस पैटर्न को इसने ब्रेकआउट किया था। तो पैटर्न की तो छोड़ दीजिए, खबरों पे इतना दम है इस शेयर पे कि ये स्टॉक आपको आग लगाता दिखेगा। और देखिए स्टॉक ने क्या जर्नी तय की है, और आज भी स्टॉक तेज रहेगा। इक्कीस सौ अस्सी रुपये का लेवल था जिसको क्रॉस करने के बाद स्टॉक ने एक सस्टेनेबल मूवमेंट किया है इस शेयर ने, जी हाँ, और तेईस सौ बीस रुपये पे, तेईस सौ उन्नीस रुपये के आसपास में इसकी क्लोजिंग हुई है। तो स्टॉक पे क्या खबर है वो खबर सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, उसके बाद क्या होगा इंपॉर्टेंट लेवल वो डिस्कस करूँगा। तो चलिए वीडियो को यहाँ से आप केयरफुली देखिए। देखिए हम और आप नहीं समझ सकते हैं रिलायंस इंडस्ट्री को कि पीछे पर्दे के पीछे क्या कामकाज चल रहा है। जब आएगी ना तो अचानक से पंद्रह लाख करोड़ की मार्केट कैप हो चुकी है। आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे पंद्रह लाख करोड़ की मार्केट कैप वाली एशिया की सबसे बड़ी कंपनी, आ, इंडिया की सबसे, भारत की सबसे बड़ी कंपनी मार्केट कैप के दृष्टिकोण से ये बन चुकी है। आप समझ के देखिए क्यों बनी, आप सोच के देखिए। अभी मैं आपको खबर से रूबरू कराता हूँ। ये देखिए, ये है खबर आज का, चौदह सितंबर आज ही का डेट है। और आप देखिए सुबह सुबह मार्केट खुलने से पहले खबर आ चुकी है। और यहाँ पे देखिए एक बड़ी कंपनी यहाँ पे पिकअप कितना two billion stake in stake two billion का इन्वेस्टमेंट करना चाहती है रिटेल शाम पे। बहुत बड़ी कंपनी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहती है। और आज की खबर है, if a deal is finalised it will mark a, यहाँ पे देखिए मैंने सोचा कि आपको उस कंपनी के बारे में भी बताया जाए, कार्लाइल ग्रुप के बारे में भी बताया जाए, इसीलिए मैंने यहाँ पे आके आपको यहाँ पे विकिपीडिया डॉट ओ आर जी पे आपको दिखाना चाहूँगा कि Carlyle Group is an American multinational private equity firm. सोच के देखिए, alternative asset management and financial service corporation specialize in a corporate private equity, real estate, private credit. और यहाँ पे बहुत सारी डिटेल्स है। Was the world largest private equity firms by the capital raised over the previous five years.
सोच के देखिए, अमेरिकी, अमेरिका की मल्टीनेशनल कंपनी इंडिया के रिलायंस इंडस्ट्री पे दो बिलियन डॉलर्स के इन्वेस्टमेंट करना चाहती है और आप और हम क्या कर रहे हैं, किसे पकड़ रहे हैं, आप हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन पे बताइएगा। और ये सिर्फ एक डील नहीं है, बड़ी-बड़ी कंपनियां फेसबुक, अमेजन, गूगल, कौन ऐसी कंपनी है, टॉप मोस्ट कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्री के, रिलायंस जियो पे अपना इन्वेस्टमेंट की है। अब इनके जो रिटेल वेंचर्स है, रिलायंस रिटेल वेंचर्स, उस पे इन्वेस्टमेंट कर रही है। बड़े-बड़े फॉर्म्स आ रहे हैं, बड़े-बड़े दिग्गज आ रहे हैं, कहीं ना कहीं इनके बिजनेस मॉडल को उनके पास रखा गया है, सारी डिटेल्स में बातचीत हुई है, उनको समझ में आया है कि इस, इस, इस कंपनी का ग्रोथ जो स्ट्रक्चर है वो आने वाले कुछ सालों में चेंज होने वाला है, तभी इन्वेस्टमेंट आया है। और आप और हम क्या सोच रहे हैं, रिलायंस इंडस्ट्री बहुत ऊपर चला गया, बहुत ऊपर चला गया। एसआईपी मोड पे इन्वेस्टमेंट कीजिए, आपको कभी नहीं लगेगा कि स्टॉक अब बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया है। एसआईपी आपको समझ में आता है या नहीं, हमें कमेंट सेक्शन पे ज़रूर कीजिएगा, मैं आपको पूरी डिटेल्स पे बताऊंगा, बट सिंपल लैंग्वेज पे समझ लीजिए। हर एक महीने थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट इस स्टॉक के लिए, एक स्टॉक खरीदते जाइए, दो स्टॉक खरीदते जाइए, आपकी कैपेसिटी कितनी है उस हिसाब से, ठीक है। तो रिलायंस इंडस्ट्री आज भी तेज़ रहेगा और इस तेज़ी को पार्टिसिपेट करने के लिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट लेवल होंगे, उस लेवल को हम लोग डिस्कस करेंगे। मैं पाँच दिनों का चार्ट पैटर्न लगाऊंगा और पाँच दिनों के चार्ट पैटर्न पे आप देखिए इस स्टॉक का जो रिसेंट हाई है तेईस सौ अट्ठाईस रुपये का, जैसे ही तेईस सौ अट्ठाईस रुपये का ये लेवल आज क्रॉस होता दिखेगा, आप इस पे एक छोटा सा पोजीशन बना सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए। और नीचे पे जो स्टॉप लॉस मेंटेन होगा वो तेईस सौ पंद्रह और तेईस सौ दस के आसपास में होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, तेईस सौ दस या तेईस सौ पे सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा एक्यूरेट होगा तेईस सौ, ट्वेंटी थ्री हंड्रेड का नीचे सपोर्ट जोन। तो इसी के बीच में स्टॉक आपको मोमेंटम करता दिखे। तेईस सौ अट्ठाईस से तो ऊपर खुलने की पूरी चांसेस है स्टॉक की। आप पोजीशन बनाते हैं तो तेईस सौ नीचे की तरफ सपोर्ट मान के चलिए। स्टॉक फर्दर यहाँ से कितनी मोमेंटम करेगा ये बताना काफ़ी मुश्किल होगा, क्योंकि इसके लाइफ टाइम हाई को भी इस स्टॉक ने ब्लीच किया है। ये पच्चीस सौ की तरफ जाता हुआ दिख रहा है। इवन छब्बीस सौ कुछ रुपये का टारगेट इस स्टॉक पे दिया गया है, छब्बीस सौ पाँच रुपये का। बड़े-बड़े फार्म्स दिए हैं इनके, बड़े-बड़े जो रिसर्च सेंटर हैं, जो एनालिस्ट बैठे हुए हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ इस स्टॉक पे कितने बड़े टारगेट्स निकल के आए हैं। यहाँ पे मौजूद नहीं है, बट मैं आपको दूसरे जगह से दिखा दूंगा। तो चलिए इस स्टॉक को आज अपने रेडार पे रखिए, इन्वेस्टमेंट पर्पस पे देखिए। इतनी बड़ी कंपनियां इस पे पैसे लगा रही है, यूं ही लगा रही है, सिर्फ रिलायंस इंडस्ट्री का नाम देख के नहीं, इनके बिजनेस को ज़रूर रखा गया होगा। कंपनी इन्वेस्टमेंट करने से पहले सारी डिटेल्स मांगती है, तभी कंपनियाँ आती हैं, रिलायंस जियो पे इन्वेस्टमेंट करती है और अब रिटेल वेंचर पे बड़े बड़े नाम शामिल हो रहे हैं, बड़े बड़े नाम आ रहे हैं, इन्वेस्टमेंट हो रहा। आप क्या कीजिएगा हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन पे बताइए कि आपका ऑन डिसीजन होना चाहिए। कोई भी नहीं कह सकता है कि आप कौन से स्टॉक पे बने नहीं बने। हमारा काम है अब तक अपडेट पहुंचाना, जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पहुंचाना, जो मैं हमेशा पहुंचाता रहा हूँ रहा हूँ और आगे भी पहुंचाता रहूँगा। तो इस चीज़ को समझते हुए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा अगर आपको लगता है तो। और वीडियो अच्छी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो हमें ज़रूर एक बार कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, उन लोगों तक पहुंचाइए जो स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हैं, उनके देखने का नज़रिया चेंज हो जाएगा हमारे चैनल के कंटेंट से। ठीक है, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा चैनल विजिट करने के लिए। Thank you.